आ, सही है, ऑडियो वीडियो क्लियर है, तो हम लोग शुरू करते हैं अपनी इस क्लास को बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो लास्ट टाइम हम लोगों ने बात की थी, आ, इस कंप्यूटर हार्डवेयर वाला टॉपिक स्टार्ट किया था और उसमें हम लोगों ने चर्चा की थी कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम लोगों ने बेसिक कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में समझा था कि आखिर हार्डवेयर क्या है, क्या क्या चीज़ें होती हैं उसमें। तो उन सभी चीज़ों पे हमने चर्चा की थी और उसके बाद में आप सब, सभी चीज़ों पे चर्चा करने के बाद में हम लोगों ने आज एक नया टॉपिक उसी के हार्डवेयर के क्रम में एक नए टॉपिक पे बढ़ते हैं। लास्ट टाइम पे हमने जो चर्चा की थी तो बेसिक हम लोगों ने क्या क्या बात की थी पिछले क्लास में, हम लोगों ने चर्चा की थी कि कंप्यूटर के जो पार्ट्स होते हैं, क्या क्या पार्ट्स होते हैं उनके बारे में चर्चा किया था, सभी पार्ट्स के बारे में। और वहाँ पे फिर हम लोगों ने मदरबोर्ड स्टार्ट किया था, मदरबोर्ड के बारे में चर्चा की थी, मदरबोर्ड के स्लॉट्स के बारे में, पोर्ट्स के बारे में, इन सभी चीज़ों पे चर्चा करते हुए हम आज आगे क्रम में बढ़ेंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे सीपीयू, ठीक है। तो सीपीयू यानी कि central processing unit, brain of computer, heart of computer के नाम से जिसे हम जानते हैं। तो आज सीपीयू के बारे में हम बात करेंगे। तो सीपीयू क्या होता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन भर भर के क्वेश्चन बनते हैं। तो सीपीयू से एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को अवश्य मिलता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना इस टॉपिक हार्डवेयर के क्रम में एक सीपीयू वाला टॉपिक, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें सीपीयू होता क्या है, तो सीपीयू को हम क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर। और क्या बोलते हैं, हार्ट ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं, ठीक है। कंप्यूटर का दिलो और दिमाग अगर कोई चीज़ है तो क्या है, कंप्यूटर का दिल और दिमाग क्या है, सीपीयू है। तो अगर बात करेंगे फादर ऑफ सीपीयू, तो सीपीयू के जनक कौन है, तो क्या है, मार्शियन टेड ई हफ। कौन है, मार्शियन ई टेड हफ महोदय ने क्या किया था, सीपीयू का आविष्कार किया था, इसलिए इन्हें फादर ऑफ सीपीयू के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म पूछता है तो अगला क्वेश्चन बनता है सीपीयू का फुल फॉर्म क्या है, तो सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये क्या है, कंप्यूटर का प्राइमरी प्राइमरी यूनिट होता है, यानी कि मुख्य भाग होता है, जो सारे इंस्ट्रक्शन यानी निर्देशों को क्या करता है, प्रोसेस करता है। यानी कि जितने भी हम डेटा इनपुट देते हैं, जो भी डेटा इनपुट करते हैं, इंस्ट्रक्शन जो भी हम कंप्यूटर को देते हैं कार्य करने के लिए, वो उसका निष्पादन करता है। कौन करता है, सीपीयू करता है। यानी कि उसका डेटा का प्रोसेस कौन करता है, तो हमारा सीपीयू उस डेटा का प्रोसेस करता है, ठीक है। इस, इसका निर्माण किससे हुआ है, तो ये मिलकर बनता है किससे, ट्रांजिस्टर से मिलकर बनता है, ठीक है। तो अब देखिएगा ट्रांजिस्टर से हम लोगों ने जो history and generation of computer पढ़ा, तो वहां पे हम लोगों ने चर्चा की थी किसके बारे में, किसके बारे में, थर्ड जनरेशन में जब हमने आईसी बना ली थी और आईसी बनाने के बाद में फोर्थ जनरेशन में हमने माइक्रो प्रोसेसर बनाया था, ठीक है। तो आईसी बनाने के बाद में जो माइक्रो प्रोसेसर बनाया, किससे बनाया, इसी से बनाया, ट्रांजिस्टर से, ठीक है। फिर हमने क्या किया, माइक्रो प्रोसेसर प्रयोग करना शुरू किया अपने कंप्यूटर के निर्माण में, ठीक है। जिससे क्या होगा, कंप्यूटर की कार्य क्षमता भी बढ़ गई और क्या हो गया, कंप्यूटर की कार्य क्षमता के साथ साथ में उसकी क्या है, स्टेबिलिटी भी बढ़ गई और आकार भी क्या हो गया, कंप्यूटर का छोटा होने लगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक कि किसी को कोई दिक्कत। तो अगला है, इसका निर्माण ट्रांजिस्टर से मिलकर बना होता है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में इसका प्रयोग किया गया था, उसकी ट्रांजिस्टर प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया था, उसी ट्रांजिस्टर का उपयोग आज भी करते हैं, लेकिन यह क्या है, उसका सूक्ष्म रूप है, ठीक है। पहले जो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में हमने क्या वैक्यूम ट्यूब प्रयोग किया था, फिर ट्रांजिस्टर यूज़ किया था उस यहाँ पे, ठीक है, वैक्यूम ट्यूब यूज़ किया था और ट्रांजिस्टर बाद में यूज़ करने लगे सेकंड पीढ़ी से, ठीक है। तो द्वितीय पीढ़ी से हमने क्या किया, ट्रांजिस्टर यूज़ करना शुरू किया है और उसी ट्रांजिस्टर का प्रयोग आज हम कर, आज भी कर रहे हैं, लेकिन उसका क्या कर रहे हैं, सूक्ष्म रूप हम क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। फिर क्या है, अगर बात करें कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है, तो कंप्यूटर का दिमाग कौन होता है, सीपीयू होता है। जितना भी निर्णय करने का काम होता है कौन करता है, सीपीयू करता है। जैसे आप भी कोई भी निर्णय लेना है तो आप भी अपना जो निर्णय लेते हैं किसके माध्यम से लेते हैं, ब्रेन के माध्यम से लेते हैं। तो यहाँ पे कंप्यूटर में निर्णय लेने का काम कौन करता है, आपका सीपीयू करता है। कौन करता है, सीपीयू करता है। उसी प्रकार इसे हार्ट ऑफ ब्रेन यानी कि धड़कन भी कहते हैं, जो हार्ट ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का दिल भी कहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर का दिल भी किसे कहते हैं, हम सीपीयू को ही कहते हैं, ठीक है। सीपीयू किससे मिलकर बना होता है, सिलिकॉन से मिलकर बना होता है, ठीक है। इसका जो सूक्ष्म रूप होता है, केमिकल रूप होता है, क्या होता है, एसआई होता है, ठीक है। तो एक बार फिर से देखेंगे, कंप्यूटर के पिता के रूप में किसे जानते हैं, मार्स, मार्शियन टेड ई हब के नाम जो है कंप्यूटर के फादर के रूप में जाने जाते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, सीपीयू का full form central processing unit होता है। अगला क्या है, कंप्यूटर का प्राइमरी भाग होता है, किससे मिलकर बना होता है, सिलिकॉन से बना होता है। इसे brain of computer, heart of computer भी कहते हैं, ठीक है। इस किससे बन, इसका निर्माण किससे हुआ है, तो ट्रांजिस्टरों के मिलाकर हमने क्या किया है, इसका निर्माण किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे क्या कह रहा है, अगला कह रहा है कि इटली के भौतिक विज्ञानी फेडरिको फेडरिको फैगिंग ने पहले कमर्शियल सीपीयू का आविष्कार किया, ठीक है। तो अगर बात करें पहला कमर्शियल सीपीयू जो हुआ, जो आम लोगों में यानी कि जिसकी हम खरीद बिक्री कर सकते थे, तो जो पहला कमर्शियल कंप्यूटर था वो कब निर्माण हुआ था, तो किसने किया था, इटली के भौतिक वैज्ञानिक फेडरिको फैगिंग ने कब किया था, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में पहला कंप्यूटर बनाया था। किस कंपनी में थे ये, इंटेल कंपनी में थे, ठीक है। तो इंटेल कंपनी द्वारा पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया, तो वो कौन सा था, 4004। तो इंटेल द्वारा, इंटेल कंपनी द्वारा जो पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया उसका नाम क्या था, इंटेल 4004 जो था पहला माइक्रो प्रोसेसर था। यह 4 बिट और 16 पिन वाला क्या था, माइक्रो प्रोसेसर था। तो इसमें कितनी बिट का यूज किया गया था, 4 बिट डेटा स्टोर करने के लिए किया गया था। और जो पिनों की संख्या थी इसमें कुल कितनी पिन होती थी, 16 पिन होती थी, ठीक है। तो पहला पहला जो कमर्शियल है किसने बनाया था, फेडरिको फैगिंग महोदय ने। आ, कब बनाया था, 1971 ईस्वी में। और किस कहाँ के थे ये, इटली के थे। और किस कंपनी में ये थे, इंटेल कंपनी ने थे, इंटेल कंपनी में थे। तो इंटेल कंपनी ने पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था किसके लिए, कमर्शियल रूप में, ठीक है। अगला क्या है, मार्च 1972 ने इंटेल ने एक किसी का एक अपग्रेडेड वर्जन 8 बिट का आर्किटेक्चर के साथ में एक नया प्रोसेसर लॉन्च कर दिया। अब देखिएगा सीपीयू के यहाँ पे टाइप्स ऑफ सीपीयू, तो सीपीयू के प्रकार क्या होते हैं, तो सीपीयू के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, सिंगल कोर प्रोसेसर, फिर क्या है देखिएगा सिंगल कोर प्रोसेसर मतलब यहाँ पे काम करने के लिए एक कोर होगा। फिर कह रहा है डुअल कोर प्रोसेसर, तो काम करने के लिए क्या होंगे, दो, दो कोर होंगे। फिर क्या है quad core processor, quad core processor के साथ साथ में अगला कौन सा है बताइएगा, क्वाड कोर प्रोसेसर के साथ साथ में हेक्सा कोर है, फिर ऑक्टा कोर है, फिर क्या है, डे, डेका कोर प्रोसेसर है। तो ये प्रोसेसर है, इतने सारे प्रोसेसर हैं। इसमें क्या हुआ, यूज हुआ, डुअल कोर में दो कोर होते थे सीपीयू में, और क्वाड कोर में चार हो गए, ठीक है। फिर क्या है, हेक्सा में छः कोर हो गए, ऑक्टा में आठ कोर हो गए, और क्या है, डेका में कितने हो गए, दस कोर हो गए। अब इसको इस तरीके से समझिएगा, कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब है कि मान लेते हैं कि एक दीवार है, ठीक है, एक दीवार अगर इसको नॉर्मल इस दीवार को बनाने में एक आदमी बनाता है, मान लेते हैं चालीस दिन में, ठीक है। तब एक आदमी इस दीवार को चालीस दिन में बना रहा था, तो यहाँ पे मान लेते हैं ये सिंगल कोर था, क्या था, सिंगल कोर था। अभी सिंगल कोर एक ही काम को कर रहा था, इस दीवार को बना रहा था, तो कितने चालीस दिन में बना रहा था। तो वही जब डुअल कोर हो जाएगा, डुअल कोर हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है, दो कोर, एक ही काम को दो कोर मिलेंगे, एक ही प्रोसेसर के दो कोर मिलकर करेंगे तो क्या होगा, समय आधा हो जाएगा, यानी कि बीस दिन में हो जाएगा। अगर इसी को कौन करेगा, डेका कोर करेगा, तो डेका में कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो दस कोर मिलकर इसी काम करेंगे तो क्या होगा, चार दिन में ही ये काम कंप्लीट हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब है कि जो सीपीयू के कोर हैं, तो जितने जैसे आप किसी काम को करने के लिए मान लेते हैं आप एक पेज लिखने में एक घंटा लगाते हैं, ठीक है, तो आप दो लोग मिलके उसी काम को करने में कितना कर देंगे, आधे घंटे में कर देंगे, ठीक है। उसी प्रकार जितने ज़्यादा कंप्यूटर में कोर बढ़ते जाएंगे उतने ज़्यादा उसी कार्य, एक कार्य को करने के लिए क्या होगा, वो जो कार्य है चार भागों में विभाजित हो जाएगा, और जब चार भागों में विभाजित होकर वो काम होगा तो क्या होगा, जल्दी हो जाएगा, यानी ठीक है। वही जो ऑक्टा कोर है तो वही एक काम आठ भागों में विभाजित होके एक काम था उसके आठ थ्रेड हो गए, आठ थ्रेड मतलब आठ टुकड़े हो गए, और आठ टुकड़े एक एक कोर के पास पहुंच गए। अब वो क्या किया, एक एक कोर ने क्या किया, वो आठों काम कर दिए। अब जब ये कोर आठों काम कर देंगे तो क्या होगा बताइएगा, आसानी से सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, वो काम आसानी से बहुत कम समय में हो जाएगा। इसको इस तरीके से थोड़ा सा और अच्छे से समझने का प्रयत्न करिएगा। मान लेते हैं ये एक काम है, ठीक है, ये काम है, इसे क्या किया, एक सिंगल कोर वाला प्रोसेसर लेके आया है, तो एक कितना थ्रेड बनेगा, एक यहाँ पे आया और इसने काम शुरू किया। अब इसी काम को क्या किया, डुअल कोर का प्रोसेसर है, अब डुअल कोर प्रोसेसर इस काम को दो भागों में काट देगा, एक थ्रेड इसके पास चला जाएगा, एक थ्रेड इसके पास चला जाएगा, ठीक है। अब ये वर्क है हमारा, ठीक है, ये वर्क है, यहाँ पे क्या है, प्रोसेसर है, ठीक है, प्रोसेसर है, और यहाँ पे भी क्या है, ये प्रोसेसर है आपका, ये सिंगल कोर है, क्या है, सिंगल कोर है, और ये क्या है आपका, डुअल कोर है, ठीक है। फिर यहीं पे आपका क्या हो जाएगा, क्वाड कोर हो जाएगा। तो कितने कोर हो जाएंगे, चार कोर हो जाएंगे। अब ये कार्य था, अब इसी कार्य को करने के लिए क्या करेगा, एक इसके पास, एक इसके पास, एक इसके पास और इसके पास चला जाएगा। अब वही कार्य क्या करेंगे, चार कोर मिलकर करेंगे तो बहुत जल्दी, यानी कि वन बाई फोर्थ समय में काम हो जाएगा, यहाँ वन बाई टू समय में काम हो जाएगा, यहाँ वन बाई वन समय में काम हो रहा था, ठीक है। अब इसी काम को क्या करेंगे, जब हम हेक्सा कोर या ऑक्टा कोर में करेंगे तो क्या होगा बताइएगा, प्रोसेसर भी क्या हो जाएंगे, आपके कोर कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे नौ हो गए हैं, तो आप इसको आठ कोर मान के चलिएगा। और ये जो काम था इसको भी कितने भागों में बांट देगा, आठ भागों में बांट देगा, ठीक है। ये काम कितने भागों में, आठ भागों में बट गया। एक एक सब ले लेंगे और उस काम को कर देंगे तो कितनी जल्दी काम फिनिश होगा, ठीक है। तो जितने ज़्यादा कंप्यूटर के कोर बढ़ते जाएंगे उतनी ज़्यादा कंप्यूटर की कार्य करने की गति क्या होगी, बढ़ती जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कोर के संबंधित आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। तो कंप्यूटर के कोर कौन-कौन से हैं तो बताइएगा कितने कोर हैं आप अभी वर्तमान समय में जो हम यूज़ कर रहे हैं। पहला क्या है हमारा, सिंगल कोर, फिर डुअल कोर, फिर क्वाड कोर है, फिर हेक्सा है, फिर ऑक्टा है, फिर क्या है, डेका कोर। इस तरीके के हमारे क्या है, कोर है, ठीक है। अगला क्या है, यहाँ पे हम चर्चा कर ही चुके हैं इस बात पे। फिर अगला क्या है, function and cycle of CPU, ठीक है। तो सीपीयू के फंक्शन क्या होते हैं, साइकिल क्या होती है, उसे आ, किस नाम से जानते हैं। तो सीपीयू के जो मुख्य कार्य होते हैं, सबसे पहला क्या होता है, डेटा को फेच करना। डेटा को फेच मतलब जो हम डेटा कंप्यूटर को देते हैं, इनपुट करते हैं पढ़ने के लिए, तो उसे क्या करता है, वो फेच करता है, अपने भाषा में समझता है और कोड करता है और उस चीज़ को समझता है कि ये डेटा आखिर किस तरीके के काम कर, के लिए आया है। फिर फेच करने के बाद में उसे क्या करेगा, डेटा को पढ़ेगा, फिर उसी को क्या करेगा, अपनी भाषा में परिवर्तित करना, उसी को क्या कर देगा, फेच के बाद में डेटा को समझेगा, फिर क्या करेगा, अपनी भाषा में समझा देगा, ठीक है। अपनी भाषा में समझाने के लिए क्या करेगा, मशीनी भाषा में परिवर्तित कर देगा। तो क्या होगा, उस डेटा को जो हमने डेटा इनपुट किया है वो डेटा हम अपनी भाषा में इनपुट करते हैं, ठीक है, वो कंप्यूटर नहीं समझता है, तो उसी को क्या करते हैं, जो डेटा हमने इनपुट किया है कंप्यूटर जो पढ़ेगा उसे, तो उस पढ़ने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, फेच बोलते हैं। फिर उसी जो डेटा इनपुट किया है उसी को कंप्यूटर अपनी भाषा में जब कन्वर्ट करता है, मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है, जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करता है, बाइनरी भाषा के फॉर्म में कन्वर्ट करता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, डिकोड करते हैं। अब डिकोड कर लिया, अब उसको समझ में आ गया कि काम क्या करना है, फिर उसी को क्या कर देगा, एग्जीक्यूट कर देगा। एग्जीक्यूट मतलब क्या होता है, लागू करना। क्या होता है, लागू करना, यानी कि प्रोसेसिंग कर देगा, फिर आपको रिजल्ट दे देगा, आउटपुट। फिर क्या करेंगे हम, इसे स्टोर कर लेंगे। स्टोर कहाँ पे होता है, तो सीपीयू में स्टोर करने के लिए, डेटा स्टोर करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, रजिस्टर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, सीपीयू में डेटा यूज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, रजिस्टर का यूज करते हैं। जो आपका सीपीयू होता है वो कुछ इस तरीके से होता है। उसका स्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे होता है कंट्रोल यूनिट, ठीक है। फिर क्या होता है, एएलयू होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। फिर आपका होता है क्या, मेमोरी यूनिट। और मेमोरी यूनिट को हम किस नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम पे। यहाँ पे क्या होता है, डेटा स्टोर करने का काम कौन करता है, रजिस्टर करता है। तो ये क्या है, सबसे तेज है। क्या है, सबसे तेज मेमोरी है, सबसे तेज मेमोरी है। अगर कंप्यूटर की सबसे तेज मेमोरी बो, बोली जाए तो कौन सी होती है, रजिस्टर होती है। कौन सी होती है, रजिस्टर होती है। उसके बाद में दूसरे नंबर की सबसे तेज कौन सी होती है, तो आपकी होती है क्या, कैचे मेमोरी होती है। कौन सी होती है, कैचे मेमोरी होती है। और कैचे मेमोरी भी कितने भागों में बंटती है, तीन भागों में। कौन कौन से हैं, कौन कौन सी कैश फिर होती है आपकी, सबसे पहली होती है एल थ्री, फिर क्या होती है एल टू, फिर क्या होती है एल वन कैचे। ये तीन प्रकार की आपकी कैश मेमोरी होती है। ये क्या हो गया, चलिए ठीक है, तो यहाँ पे क्या होती है आपकी एल थ्री कैच होती है, एल टू कैच होती है और क्या होती है एल वन कैच होती है। तो सबसे तेज कैच होगी एल वन, फिर एल टू होगी, फिर एल थ्री होगी, यानी कि पहला नंबर इसका होगा, दूसरा इसका, तीसरा इसका, यानी कि सबसे तेज रजिस्टर हो जाएगी। उसके बाद में अगर कोई तेज होगी तो कौन सी होती है, कैश मेमोरी, और कैश मेमोरी में भी सबसे तेज की बात करें तो एल वन कैच होगी, फिर दूसरे नंबर पे एल टू कैच होगी, फिर तीसरे नंबर पे एल थ्री कैच होगी, इस सबसे तेज। ठीक है, इसको अभी हम आगे लास्ट में डिस्कस करेंगे इन चीज़ों पे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो साइकिल ऑफ कंप्यूटर इसका समझ में आया होगा क्या होता है। सबसे पहले डेटा को फेच करता है, फिर डिकोड करता है, अपनी भाषा में कन्वर्ट करता है, फिर क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है, यानी कि डेटा को लागू करता है। फिर क्या है अगला, अगला जो डिवीजन है क्या है, पार्ट ऑफ सीपीयू। ठीक है, सीपीयू के कितने पार्ट हैं, किस पार्ट का क्या काम है, यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं, इन सब चीज़ों को हम एक एक करके बहुत ही बेहतरीन तरीके से देखेंगे। तो बताइएगा पार्ट ऑफ सीपीयू, सीपीयू के कितने पार्ट हैं, तो सीपीयू को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है, तीन भागों में। कितने भागों में बांटा गया है, तीन भागों में बांटा गया है। तीन भाग कौन कौन से हैं सर, सबसे पहला है आपका सीयू, दूसरा क्या है एएलयू, और तीसरा क्या है एमयू, यानी कि मेमोरी यूनिट, या फिर जिसे हम किसके नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम से ही जानते हैं। ठीक है, मेमोरी यूनिट को हम रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। तो क्या होगा बताइएगा, control unit, arithmetic logic unit, और क्या होगा रजिस्टर, या फिर इसे मेमोरी यूनिट के नाम से भी जानते हैं। तो तीन भाग हो गए ये। पहले भाग का यहाँ से क्वेश्चन बनता है, काम क्या होता है, तो कंट्रोल यूनिट काम करता है क्या, जितना भी इनपुट आउटपुट होता है उसको कंट्रोल करता है, और क्या करता है, डिकोड करता है प्रोग्राम एंड इंस्ट्रक्शन, जो इंस्ट्रक्शन हम कंप्यूटर को देते हैं काम करने के लिए उसको क्या करता है, डिकोड करता है, कंप्यूटर के समझने लायक उस डेटा को बनाता है। ठीक है, तो इनपुट को मैनेज करता है। फुल फॉर्म क्या होता है, कंट्रोल यूनिट। जितनी भी चीज़ें हैं मैनेजमेंट का काम कौन करेगा, कंट्रोल करने का काम करेगा कौन, कंट्रोल यूनिट। फिर अगला क्या, A L U, arithmetic logic unit. यहाँ पे क्या होगा, इसका फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अब ये काम क्या करता है, डेटा को कंपेयर करता है, डेटा की तुलना करता है। क्या होगा, दो डेटा है उनकी तुलना करना है तो डेटा को कंपेयर करेगा, और क्या करेगा, एग्जीक्यूशन ऑफ इंस्ट्रक्शन, आपने कोई इंस्ट्रक्शन दिया है उसको कार्य करने के लिए तो उसे क्या करेगा, लागू करेगा, प्रभावी करेगा। अर्थमेटिकल ऑपरेशन, जितने भी गणितीय संक्रियाएं होंगी ये क्या करेगा, जैसे आपका जोड़ हो गया, घटाव हो गया, गुणा हो गया, भाग हो गया, कोई स्टोर करना, ठीक है, store result in accumulator register. तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन बनता है कि जो ए एल यू होता है यहाँ पे क्या करता है, जो डेटा को स्टोर करता है तो कहाँ पे करता है, तो एक्यूमुलेटर रजिस्टर में क्या करता है, डेटा को स्टोर करता है। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे गलती क्या हो जाती है, हम लोग रजिस्टर लगा देते हैं क्योंकि समझते हैं कि डेटा को स्टोर करने का काम कौन करता है, आ, हमारा रजिस्टर करता है। तो रजिस्टर में तो डेटा स्टोर होता ही है, साथ में ए एल यू डेटा को कहाँ पे स्टोर करता है, तो ए एल यू जो डेटा है आपका कहाँ पे स्टोर करता है, एएलयू जो डेटा है आपको कहाँ पे स्टोर करता है, तो एएलयू जो डेटा है वो कहाँ पे स्टोर करता है आपका बताइएगा, एक्यूमुलेटर रजिस्टर में करता है, ठीक है। एएलयू जो डेटा है कहाँ पे स्टोर करता है, एक्यूमुलेटर रजिस्टर में आपका डेटा स्टोर करता है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी। इसे हम क्या बोलते हैं, जो एएलयू होता है इसे हम क्या बोलते हैं, building block of computer. Computer का क्या बोलते हैं, बिल्डिंग ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। तो बिल्डिंग ब्लॉक मतलब क्या होता है, न्यू, न्यू समझ रहे हैं ना। तो कंप्यूटर की अगर न्यू कहें तो किसे बोलते हैं हम, जो एएलयू होता है इसे हम कंप्यूटर के न्यू के रूप में भी जानते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हमने जानी। कंट्रोल यूनिट क्या करता है, डेटा जो इंस्ट्रक्शन होता है, जो इनपुट हम देते हैं कंप्यूटर को कार्य करने के लिए, उसे क्या करता है, कंट्रोल करता है, मैनेज करता है। इनपुट आउटपुट को क्या करता है, प्रोसेस करता है और डेटा को क्या करता है, डिकोड करता है, यानी कि कंप्यूटर के भाषा में समझाने के लायक बनाता है। फिर क्या करता है यहाँ पे अर्थमेटिक, तो अर्थमेटिक इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट क्या होता है, तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एएलयू का फुल फॉर्म होता है। यहाँ पे क्या होता है, डेटा को कंपेयर किया जाता है। जैसे दो डेटा है तो दो डेटा के बीच में तुलना करना है, ठीक है। जैसे हमने कहा कि वो इससे बड़ा है या इससे छोटा है, तो ग्रेटर देन लेस देन में तुलना करना है, या if else condition है कोई, ठीक है। तो इस प्रकार से जो कंडीशन होती है तो इनकी तुलना करने के लिए लॉजिक लगाने के लिए कौन जिम्मेदार होगा, लॉजिक यानी कि एएलयू होगा। साथ में कोई गणितीय संक्रियाएं हैं जैसे जोड़ हो गया, गुणा हो गया, घटाव हो गया, भाग हो गया, ये सभी क्या है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ही करेगा। फिर डेटा को स्टोर कहाँ पे करता है, तो अर्थमेटिक जो लॉजिक यूनिट है वो डेटा को कहाँ स्टोर करता है, एक्यूमुलेटर रजिस्टर में स्टोर करता है, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, बुनियाद बोलते हैं। जो सीपीयू होता है सीपीयू की बुनियाद बोलते हैं, यानी कि इसे हम क्या बोलते हैं, building block of CPU, building block of CPU, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेमोरी यूनिट। तो मेमोरी यूनिट का काम क्या होता है, तो देखिएगा मेमोरी यूनिट जो है क्या करता है, डेटा को स्टोर करता है। मेमोरी, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, क्या होता है, एमयू का फुल फॉर्म मेमोरी यूनिट। सबसे तेज मेमोरी होती है और क्या होती है, टेम्परेरी टाइप की होती है, यानी कि पावर जाने पे डेटा क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। इसकी क्षमता अगर पूछे कि कंप्यूटर में ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसकी भंडारण क्षमता सबसे कम होती है, तो ये लास्ट में अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ से सात आठ टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी क्वेश्चन को हम यहाँ से कर लेंगे, ठीक है। तो लास्ट क्लास के अंत में हम लोग डिस्कस करेंगे उस चीज़ को, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, अब देखिएगा पार्ट ऑफ सीपीयू। तो सीपीयू के पार्ट क्या है, देखिएगा ये इनपुट यहाँ से हमने दिया है, ठीक है, इनपुट दिया गया है, तो यहाँ पे कंट्रोल है, कंट्रोल के बाद में एएलयू है, एएलयू के बाद में रजिस्टर है, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, एमयू के नाम से जानते हैं, मेमोरी यूनिट के नाम से जानते हैं। फिर क्या है, डेटा इनपुट रैम में गया और रैम से कहाँ होगा, सीपीयू में जाएगा। यहाँ पे मेमोरी क्या करेगी, पहले जिस सॉफ्टवेयर के लिए, जिस प्रोग्राम के लिए जितनी मेमोरी की आवश्यकता होगी उसको क्या करेगा, अलॉट करेगा। फिर क्या करेगा, एएलयू जिस तरीके का ऑपरेशन होगा वहाँ पे जाने के लिए उस तरीके से कंट्रोल यूनिट के पास जाएगा, कंट्रोल यूनिट काम करेगा, क्या इस उसको डिकोड करेगा कि आखिर ये काम किस तरीके का है, क्या कहना चाहता है जो कंप्यूटर मतलब जिस व्यक्ति ने इंस्ट्रक्शन दिया है वो हमसे काम क्या करवाना चाहता है, वो क्या करेगा, इसे डिकोड करेगा और इसको बताएगा। फिर अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो करेगा। फिर फिर क्या होगा हमारा कंट्रोल यूनिट में क्या करेगा, डिकोड करेगा। डिकोड करेगा मतलब कंप्यूटर जो हमने इंस्ट्रक्शन दिया है, जो हमने डेटा दिया है उसको क्या करेगा, डिकोड करके मशीनी भाषा में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो मशीनी मशीन के पास पहुंचाएगा। फिर क्या करेगा, यहाँ पे जितने भी ऑपरेशन है जैसे लॉजिक है, प्लस है, माइनस है, गुणा है, भाग है, इक्वल टू है, लेस देन, ग्रेटर ग्रेटर देन है, या फिर कोई भी अन्य लॉजिक है, तो ये लगाने का काम कौन करेगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट करेगा। फिर डेटा को स्टोर करने का काम कौन करता है, मेमोरी यूनिट डेटा को स्टोर करने का काम करता है। तो यहाँ से क्वेश्चन जो है भर भर के पूछे जाते हैं। फिर नेम ऑफ सीपीयू प्रोसेसर क्या है, सीपीयू का नेम क्या होता है, तो सीपीयू को हम प्रोसेसर के नाम से भी जानते हैं या फिर माइक्रो प्रोसेसर के भी नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं, सीपीयू को हम प्रोसेसर के नाम से जानते हैं या फिर माइक्रो प्रोसेसर के नाम से जानते हैं। अगर आपको कहीं माइक्रो प्रोसेसर लिखा दिखा या फिर प्रोसेसर लिखा दिखा तो आपको सेम चीज़ के ही बारे में पूछा जा रहा है। तो सीपीयू को हम किस नाम से जानते हैं, प्रोसेसर या फिर माइक्रो प्रोसेसर के नाम से हम जानते हैं। तो यहाँ तक कि किसी कोई कोई दिक्कत परेशानी हो तो बताएं। जो लोग लाइव हैं भाई कमेंट करते रहिएगा, ठीक है, कमेंट करते रहिएगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन अगले अगले पेज पे आते हैं। तो अगला पेज क्या कह रहा है कि company who made CPU, company कौन सी कंपनियां हैं जो सीपीयू को बनाती हैं। तो सीपीयू के बनाने के लिए कौन कौन सी कंपनियां हैं अभी वर्तमान समय में कार्यरत हैं, तो इंटेल है, सबसे पहले इंटेल कंपनी है। दूसरी क्या है, एएमडी है। एएमडी का मतलब होता है एडवांस माइक्रो डिवाइस। इंटेल का मतलब क्या होता है, इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स। क्या है, इंटेल का मतलब फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दो कंपनियां हैं जो क्या करती हैं, हमारी सीपीयू बनाती हैं। कौन सी, एक तो हो गई इंटेल, दूसरी क्या हो गई एएमडी, ठीक है, इनका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है। तो इनपुट इंटेल का फुल फॉर्म क्या है, इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स है। और एएमडी की बात करें तो क्या है, एएमडी का full form advance micro device है। क्या है, एडवांस माइक्रो डिवाइस जो है एएमडी का फुल फॉर्म होता है। दोनों कंपनियां क्या करती हैं, माइक्रो प्रोसेसर बनाती हैं। फिर अगला क्या है, सीपीयू का आर्किटेक्चर क्या होता है, तो आर्किटेक्चर होता है रिस्क होता है और क्या होता है, सिस्क होता है, ठीक है। फिर रिस्क में क्या होता है, इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है कि सीपीयू का आर्किटेक्चर कैसा होता है, तो दो प्रकार से होता है, पहला है रिस्क है, दूसरा क्या है, सिस्क है। रिस्क का मतलब क्या होता है, reduce instruction set set computer. फिर क्या है, सिस्क मतलब complex instruction set of set computer, ठीक है। तो इनका मतलब क्या है, कॉम्प्लेक्स जटिल गणनाओं को करने के लिए, ठीक है, जो सीपीयू बनाए जाते हैं तो कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, रिस्क और सिस्क आप याद कर लीजिएगा। इनका आर्किटेक्चर किस टाइप का होता है, तो दो प्रकार से होता है। पहला क्या है आपका रिस्क और दूसरा क्या है आपका सिस्क। दो प्रकार से इसका आर्किटेक्चर हो जाएगा, रिस्क और क्या सिस्क। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आगे क्या कह रहा है, कि स्पीड ऑफ सीपीयू, तो सीपीयू की स्पीड हम किसमें मापते हैं, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है कि सीपीयू के स्पीड को हम किसमें मापते हैं, तो बताइएगा सीपीयू को, इस सीपीयू की जो स्पीड है उसे मापा जाता है, किसमें मापा जाता है। कह रहा है कि हर्ट में, मेगा हर्ट में, गीगा हर्ट में, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में, किलो इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में, या फिर गति का निर्धारण शॉर्टर क्लॉक साइकिल, ठीक है, शॉर्टर क्लॉक साइकिल के आधार पे हम क्या करते हैं, इनका, इनकी गति का निर्धारण करते हैं। तो बताइएगा क्या होगा सही जवाब। ठीक है, चलिए बताइएगा। तो सीपीयू की जो स्पीड है आपको किसमें मापते हैं, हम हर्ट्स में मापते हैं, ठीक है। तो ये मेगा हर्ट्स भी हो सकता है, गीगा हर्ट्स भी हो सकता है। और सीपीयू की स्पीड हम किसमें मापते हैं, मिप्स में मानते हैं। मिप्स में इसका फुल फॉर्म क्या होता है, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड होता है। फिर किप्स भी मापते हैं, किप्स का फुल फॉर्म क्या होता है, किलो इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड होता है, ठीक है। सीपीयू की स्पीड इन पीसी कितनी होती है, हंड्रेड, हंड्रेड ये थाउजेंड किप्स होती है। क्या जो आपके सीपीयू आप जो पर्सनल कंप्यूटर यूज करते हैं उसकी स्पीड कितनी होती है, एक हज़ार किप्स हो, आ, होती है, यानी कि एक हज़ार किलो इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड आपके कंप्यूटर की स्पीड होती है। सीपीयू की गति का निर्धारण किस पे करते हैं, तो शॉर्टर क्लॉक साइकिल पे हम सीपीयू की गति का निर्धारण करते हैं, ठीक है। तो सभी टाइप के क्वेश्चन आपके यहाँ से हो चुके हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेहतरीन टाइप आपका सीपीयू है। अब देखिएगा यहाँ पे क्या है, आपका कुछ स्ट्रक्चर दिया गया है डेटा को, तो सीपीयू और रैम के बारे में, कनेक्शन के बारे में बताया गया है। तो जब हम डेटा इनपुट करते हैं रैम में जाता है, फिर उस डेटा को काम क्या करना है, तो इसको एक एक करके बहुत अच्छे से समझते हैं, ठीक है। चलिए हमने क्या किया, जो डेटा इनपुट किया है रैम में गया, रैम से कहाँ जाएगा, आपके पास में जाएगा कंप्यूटर में। यहाँ पे मेमोरी मैनेजमेंट का होगा, मेमोरी मैनेजमेंट कितना मेमोरी देना है, फिर क्या होगा, मेमोरी मैनेजमेंट का काम कौन करेगा, मेमोरी यूनिट आपका करेगा। फिर यहाँ पे कंट्रोल यूनिट उस डेटा को समझेगा कि किस प्रकार का ये डेटा है। अब इसने समझा कि ये डेटा एक जोड़ने के लिए एक प्रक्रिया दी गई है कि पाँच प्लस कितना जोड़ना है, चार जोड़ना है। अब ये हमने तो टाइप कर दिया, लेकिन कंप्यूटर क्या इस रूप में समझेगा, पाँच और प्लस और चार को समझेगा? नहीं समझेगा। तो कंप्यूटर क्या करेगा, सबसे पहले कंट्रोल यूनिट क्या करेगा, इसको कन्वर्ट कर देगा किसमें, बाइनरी फॉर्म में। किसमें कन्वर्ट कर देगा, बाइनरी फॉर्म में। फिर इस ऑपरेशन को क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा, ठीक है, बाइनरी फॉर्म में। फिर क्या करेगा, बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद में पाँच का कोई बाइनरी कोड होगा उसको कन्वर्ट करेगा, ठीक है। फिर ऑपरेशन का कोड होगा, फिर इनको जोड़ करके क्या होगा, हमें रिजल्ट नौ प्राप्त होगा, तो वो भी क्या होगा, जीरो वन के फॉर्म में होगा। फिर इसको क्या करेगा, फिर कन्वर्ट करने के बाद में कन्वर्ट होगा, फिर हमें क्या होगा, फिर यहाँ पे आएगा सीधे कहाँ पे, रैम पे, और रैम के बाद में क्या होगा, हमें आउटपुट प्राप्त होगा। यानी कि हमारे कंप्यूटर में जो कुछ भी डिस्प्ले हो रहा है तो रैम के होते ही डिस्प्ले हो रहा है। अगर हमारे कंप्यूटर में रैम ख़राब हो जाएगी तो हमारे कंप्यूटर में क्या होगा, डिस्प्ले ऑन नहीं होगा। क्या होगा, डिस्प्ले ऑन नहीं होगा। तो हमारे कंप्यूटर में डिस्प्ले के लिए जिम्मेदार कौन होता है, तो डिस्प्ले के लिए जिम्मेदार होती है क्या, रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। क्या होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है हमारे कंप्यूटर में डिस्प्ले के लिए जिम्मेदार होती है। चलिए बहुत ही बेहतरीन, तो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है, सॉरी आगे है सीमॉस बैटरी, ठीक है। तो कल हम लोगों ने चर्चा की थी, कल हमने मदरबोर्ड पे चर्चा की थी, बहुत आ, आ, सबसे पहले तो बेसिक जितने भी पार्ट हैं उनके बारे में चर्चा की थी। चर्चा के साथ साथ में हमने मदरबोर्ड के आ, जितने भी कंपोनेंट होते हैं उन पे चर्चा की थी, उसके जितने स्लॉट्स होते हैं उन स्लॉट्स पे चर्चा की थी कि मदरबोर्ड में कौन से स्लॉट्स होते हैं, कौन कौन से पोर्ट होते हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी केबल यूज़ होती है, ठीक है। सीपीयू का स्लॉट्स क्या होते हैं, रैम स्लॉट्स क्या होते हैं, पीसीआई स्लॉट्स क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों पे चर्चा किया था। फिर क्या है डेटा स्ट्रक्चर, फिर हमने क्या किया था, पोर्ट जितने भी हैं सभी एक एक पोर्ट के बारे में चर्चा की है कल के क्लास में। तो आज वाली क्लास में हम लोग सीपीयू के बारे में पढ़ा, सीपीयू के बारे में चीज़ों को समझा। तो और सीपीयू को एक बार और रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके जितने भी चीज़ें पॉइंट लिखे हैं सभी क्वेश्चन आपको किसी न किसी फॉर्म में किसी न किसी भाषा में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। लैंग्वेज कन्वर्टेड हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन आपको यहीं से मिलेगा, ठीक है, अगर पूछा जाएगा इस टॉपिक से क्वेश्चन तो। फिर क्या होती है आगे, अगला है आपका सीमॉस बैटरी। तो सीमॉस क्या होती है, तो ये आपके मदरबोर्ड पे लगी हुई एक बैटरी होती है। सीमॉस का पूरा नाम क्या होता है, कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर होता है। क्या होता है, कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। आगे क्या है, सी एम ऑस बैटरी एक छोटी सी सेंट्रिकल बैटरी होती है जो कहाँ पे स्थापित होती है, मदरबोर्ड पे आपकी लगी होती है, ठीक है। ये बैटरी होती है, छोटी सी होती है, ये कहाँ पे लगी होती है, आपके मदरबोर्ड पे लगी होती है। यह क्या करती है, जो मदरबोर्ड पे स्थापित होती है, यह बैटरी एक निरंतर सतत ऊर्जा सप्लाई प्रदान करती है ताकि सीमॉस चिप के लिए डेटा को, सीमॉस चिप के लिए डेटा को स्टोर किया जा सके, ठीक है। सीमॉस चिप आमतौर पे बायोस के साथ होता है, ठीक है। सीमॉस चिप क्या है, ये बायोस के साथ होता है जो कंप्यूटर की बूटिंग प्रक्रिया को निर्देशित करता है। तो अगर पूछे प्रश्न कंप्यूटर की बूटिंग प्रक्रिया के लिए जिम्मेदार कौन है, सीमॉस बैटरी है। ये कहाँ पे लगी होती है, बायोस के साथ में लगी होती है। अगर बात करें बायोस कहाँ पे होता है, तो बायोस हमारा कहाँ पे होता है, रोम में होता है, ठीक है। कल हमने इसको पढ़ा था, बायोस अभी और एक बार पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, इसका मतलब समझ में आया।
सीमॉस क्या होती है, एक प्रकार की बैटरी है। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे कंप्यूटर में कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिनके लिए चाहे कंप्यूटर की विद्युत आपूर्ति हम दे रहे हों चाहे ना दे रहे हों, अगर हमने क्या किया है, पावर कनेक्शन विद्युत सप्लाई ऑन कर रखा है कंप्यूटर, तब तो सप्लाई जा रही है, लेकिन हम क्या करते हैं, कंप्यूटर का जो उपयोग हमारा ख़त्म हो जाता है तो हम क्या कर देते हैं, उस कंप्यूटर को बंद कर देते हैं और बंद करने के बाद में क्या कर देते हैं, पूर्णतया स्विच पावर सप्लाई ऑफ कर देते हैं। तो कंप्यूटर में कुछ ऐसे कार्य हैं जिनको चलना लगातार आवश्यक है और वो कार्य, अगर वो चीज़ें पावर सप्लाई उनकी बाधित हो जाएगी तो क्या होगा, हमारा कंप्यूटर ऑन होने में दिक्कत करेगा और ऑन होने में दिक्कत करेगा और साथ ही साथ में हमारा जो समय है और जो कैलेंडर होता है जो आपका चलता रहता है परमानेंट, वो भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। और जब बंद हो जाएगा तो क्या होगा, आपकी बूटिंग प्रक्रिया में दिक्कत होगी और आपको बार-बार इंटरनेट एक्सेस में भी दिक्कत होगी। जब कंप्यूटर आप ऑन करेंगे तो कई प्रकार की आपको समस्या, एरर देखने को मिलेंगी जो समय से रिलेटेड होती हैं। ठीक है, वर्तमान समय पे लॉगिन करके आप आ, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आ, जैसे इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है, सीमॉस बैटरी उसके लिए जिम्मेदार होती है। जब हम क्या करते हैं, कंप्यूटर को पूर्णतया सप्लाई हमने बंद कर दी तो ये क्या करेगी, ये बैटरी उस चिप को, सीमॉस चिप होती है, उस चिप को क्या करती है, पावर सप्लाई पहुंचाती रहती है, जिससे क्या होता है, हमारा जो आ, क्लॉक सिस्टम है, जो मतलब आ, समय है और क्या है डेट है, वो भी क्या रहती है, आ, मतलब आ, सही रहती है परमानेंट। ठीक है, तो क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें के लिए जिम्मेदार है। अगला कह रहे हैं सीमॉस बैटरी का मुख्य उपयोग यह है कि यह सिस्टम की बूटिंग कॉन्फ़िगरेशन और समय तिथि जैसी महत्वपूर्ण डेटा को स्टोर करती है। तो बूटिंग की जो कॉन्फ़िगरेशन होती है उसको क्या करती है, स्टोर करती है, और क्या है, समय और क्या है, तिथि जैसी महत्वपूर्ण जानकारी को क्या करती है, स्टोर करती है। यदि कंप्यूटर को बंद कर दिया जाता है और क्या कर दिया जाता है, सीमॉस बैटरी की बात नहीं की जाती है, तो इसमें बूटिंग प्रक्रिया में समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, हो सकती हैं। ठीक है, जैसे कि बायोस डेटा का विलोपन या समय तिथि गलत होना। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, बायोस का डेटा आपका विलोपन हो जाएगा, चला जाएगा, या फिर समय और तिथि जो होगी वो भी आपकी क्या होगी, गलत बताएगी, जिससे क्या होगा, आपका जो कंप्यूटर ऑन होगा तो आपको बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी एरर आएंगी जो समय और टाइम से रिलेटेड होंगी। तो उनको करने के लिए क्या होगा, बहुत सारी आपको एरर होंगी और जब एरर मिलेंगी तो आप क्या करेंगे, इंटरनेट भी नहीं यूज़ कर पाएंगे, कोई वेबसाइट एक्सेस कर, कुछ एक्सेस कर रहे हैं, कोई नेविगेशन एक्सेस कर रहे हैं, तो वो भी क्या है, आप एक्सेस नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो रियल टाइम पे जो काम होते हैं उन चीज़ों को आप नहीं एक्सेस कर सकते। फिर क्या है आपका, बताइएगा, फिर क्या है यूएसबी पोर्ट। तो यूएसबी पोर्ट कनेक्टर क्या होते हैं, एचडीएमआई पोर्ट क्या होते हैं, वीजीआई पोर्ट क्या होते हैं, ईथरनेट है, ऑडियो है, पीएस टू है, सीरियल पोर्ट क्या होते हैं, पैरेलल पोर्ट क्या होते हैं, साटा एंड पीसीआई स्लॉट्स क्या होते हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। तो यूएसबी पोर्ट क्या होते हैं, यूएसबी कनेक्टर, यूएसबी डिवाइस। अब यूएसबी पोर्ट क्या होते हैं, आपके जो यूएसबी पोर्ट होते हैं, एक मिनट, चलिए, तो यूएसबी पोर्ट के बारे में कल हम लोगों ने यूएसबी के बारे में पढ़ा था, वही मुझे लगा कि दोबारा हो रहा है क्या, तो हम लोग आज पोर्ट के बारे में पढ़ लेंगे। तो यूएसबी पोर्ट क्या होते हैं, तो यूएसबी आपके जो मदरबोर्ड होता है, आपको बताया गया था कि उसमें बहुत सारे पोर्ट होते हैं। जैसे कौन कौन से पोर्ट होते हैं, सबसे पहला तो यूएसबी पोर्ट हो गया, डिस्प्ले के लिए एचडीएमआई पोर्ट होता है, वीजीए पोर्ट होता है किसके लिए, मॉनिटर को आउटपुट देने के लिए हम वीजीए पोर्ट का प्रयोग करते हैं। साथ साथ में इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए ईथरनेट पोर्ट का प्रयोग करते हैं। कोई हमारे कंप्यूटर से मूवी देख रहे हैं तो आवाज़ सुनने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, ऑडियो पोर्ट का प्रयोग करेंगे, जहाँ पे हम क्या करते हैं, अपना स्पीकर कनेक्ट करते हैं। अगला क्या है, पी एच टू पोर्ट। तो पी एच टू पोर्ट हम लोग पुराने समय के कंप्यूटर में यूज़ करते थे, यूज़ देखने को मिलते थे, जिसमें हम क्या करते थे, माउस और कीबोर्ड का जोड़ते थे, जिसमें आपका दो कलर होता था, पर्पल और क्या होता था, ग्रीन। तो पर्पल में हम किसका यूज़ करते थे, कीबोर्ड का, और ग्रीन जो कलर था वहाँ पे हम किसका यूज़ करते थे, माउस का प्रयोग करते थे। अगला क्या है, सीरियल पोर्ट। तो सीरियल पोर्ट में क्या होता था, हम वर्तमान उस समय जो पुराने कंप्यूटर हुआ करते थे उसमें जो सीरियल पोर्ट और पैरेलल पोर्ट दो प्रकार के पोर्ट हुआ करते थे, जिसमें हम क्या करते थे, पहले प्रिंटर को जोड़ने के लिए सीरियल पोर्ट या पैरेलल पोर्ट का प्रयोग किया जाता था। कोई सुरक्षा से रिलेटेड सॉफ्टवेयर डिवाइसेस हैं उनको जोड़ने के लिए हम पैरेलल पोर्ट या सीरियल पोर्ट का प्रयोग करते थे। और रोबोटिक्स है, कोई कंप्यूटर रोबोटिक्स को चलाने के लिए, रोबोटिक्स कंप्यूटर है उनको चलाने के लिए हम किसका प्रयोग करते थे, सीरियल पोर्ट और पैरेलल पोर्ट का प्रयोग करते थे। अगला क्या है, साटा। तो साटा क्या है, साटा एक प्रकार की आपकी केबल है। यहाँ पे आ, साटा केबल आ, कितने प्रकार की होती है, एक तो होती है सबसे पहली जो केबल बनी थी एटीए बनी थी, यानी कि एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। ये केबल क्या काम करती है, तो एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट ये जो केबल थी, ये केबल आपके मदरबोर्ड से, आपका जो मदरबोर्ड है और आपकी जो हार्ड डिस्क है, तो मदरबोर्ड पे हार्ड डिस्क से डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए, हार्ड डिस्क का डेटा मदरबोर्ड पे ट्रांसफ़र करने के लिए और मदरबोर्ड से डेटा हार्ड डिस्क पे ट्रांसफ़र करने के लिए किसका प्रयोग करते थे हम, एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट यानी कि एटीए केबल का प्रयोग करते थे। उसके बाद में एटीए केबल का अपग्रेडेड वर्जन आया, ठीक है, जिसे हम किस नाम से जानते थे, पाटा केबल। किस नाम से जानते थे, पाटा, पी ए टी ए, यानी कि पैरेलल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, ठीक है। तो पाटा केबल का यूज़ करने लगे। पाटा केबल के बाद में फिर एक नई केबल आई, ठीक है। तो पाटा जो पैरेलल पोर्ट होते थे वो पोर्ट बड़े हुआ करते थे, ठीक है। तो केबल भी क्या करनी पड़ती थी, हमें बड़ी बनानी पड़ती थी और पोर्ट भी क्या बनाने पड़ते थे, बड़े। फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी में विकास हुआ, सीरियल पोर्ट आए। तो सीरियल पोर्ट में क्या किए, इनका आकार छोटा हो गया, ठीक है, और क्या हो गया, इनमें सुधार किया गया, गुणवत्ता और इनकी स्पीड भी क्या थी, तेज़ थी, क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो भी आ रही है वो क्या है, पुरानी से तेज होगी, तभी तो वो पुरानी चीज़ को क्या करती है, रिप्लेस करती है। तो साटा पोर्ट आया, तो साटा पोर्ट में हम क्या बोले, अब साटा में यहाँ पे एटीए तो पहले वाली केबल थी, लेकिन यहाँ पे एस का मतलब सीरियल हो जाता है, ए का मतलब एडवांस, टी का मतलब टेक्नोलॉजी, ए का मतलब अटैचमेंट हो जाता है, ठीक है। फिर पीसीआई और पीसीई स्लॉट्स, तो पीसीआई स्लॉट्स और पीसीई स्लॉट्स के बारे में बताया था आपको, कंप्यूटर मदरबोर्ड पढ़ रहे थे। तो यहाँ पे क्या करते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ होती है, ऐसे उपकरण होते हैं जिनको क्या करना होता है, हमें लगाना होता है, एक्सटर्नल कर, मतलब कंप्यूटर को अपग्रेड करना होता है, और अपग्रेड करने के लिए हम इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं। जैसे आपके कंप्यूटर में आ, आपने कंप्यूटर एक परचेज़ कर रखा है और कंप्यूटर आपने परचेज़ कर लिया है, आप चाहते हैं कि कोई नई टेक्नोलॉजी आई है, कोई नया गेम आया है, तो वो गेम आपके कंप्यूटर सपोर्ट नहीं कर रहा है। आपको पता है कि आप अगर ग्राफिक्स कार्ड या फिर रैम अपग्रेड अपग्रेड कर लें तो क्या होगा, आपका कंप्यूटर क्या हो जाएगा, उस गेम को सपोर्ट करने लगेगा। तो आप क्या करेंगे, आप थोड़े से खर्चे और करके, थोड़े से खर्च करके क्या करेंगे, ग्राफिक्स कार्ड और क्या करेंगे, रैम को अपग्रेड कर लेंगे, जिससे क्या होगा, आपका जो कंप्यूटर है उस चीज़ को सपोर्ट करने लगेगा और एक दो साल के लिए भविष्य में जो एप्लीकेशन आएंगे उनको क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। आप सीधे पैसा नहीं लगाएंगे क्योंकि दो साल साल भर में बहुत सारी टेक्नोलॉजी में परिवर्तन हो जाता है। आप आज फो, कोई फ़ोन लेके आते हैं, उसके छः महीने बाद में देखिए कोई नया वर्जन उसका लॉन्च हो जाता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे भी क्या है, हमने कंप्यूटर खरीदा, फिर यहाँ पे मदरबोर्ड पे पीसीआई स्लॉट्स दिए होते हैं कि आपने अभी वर्तमान समय में जो कंप्यूटर लिया है उससे उसकी और अधिक अतिरिक्त कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, पीसीआई स्लॉट्स का यूज़ कर सकते हैं उसकी कार्यक्षमता को बढ़ाने के लिए। तो उम्मीद करते हैं ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। तो पीसीआई स्लॉट्स में आप जैसे साउंड कार्ड्स लगा सकते हैं, ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हैं, ठीक है, और क्या है, नेटवर्क कार्ड्स लगा सकते हैं, ठीक है, अच्छा नेटवर्क के लिए, ठीक है, और क्या है, साउंड कार्ड्स अच्छी ऑडियो के लिए, और ग्राफिक्स कार्ड अच्छी वीडियो के लिए, ठीक है, या फिर आप बहुत सारे गेम खेलते हैं तो उनको सपोर्ट करने के लिए और अच्छा विजुअल विजुअल इफेक्ट देखने के लिए आप ग्राफिक्स कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन था, जहाँ पे हम लोगों ने एक क्वेश्चन पढ़ा था, क्या बोला था उससे हम बाद में भी डिस्कस करेंगे। सबसे तेज़ मेमोरी के बारे में बात किया था, यहाँ पे सबसे तेज़ मेमोरी लिखा था आपका क्या, कंट्रोल यूनिट के बारे में बात किया था हम लोगों ने, ठीक है। चलिए तो एक बार इसको फिर से देख लेते हैं, फिर हम लोग उस दिखेगा जहाँ पे, फिर वहाँ से हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तो सीपीयू प्रोसेसर के बारे में अगर इसके फादर के पूछे तो फादर कौन थे, मार्शियन ई टेड हब महोदय, इन्होंने क्या किया था, इसका आविष्कार किया था। तो सीपीयू का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है सीपीयू का फुल फॉर्म। यह कंप्यूटर का प्राइमरी यूनिट होता है जो सारे इंस्ट्रक्शन क्या करता है, निर्देशों को डिकोड करता है, ठीक है, प्रोसेस करता है, डिकोड करता है, प्रोसेस करता है और क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है, यानी कि लागू करता है। इसका निर्माण किससे बना है, ट्रांजिस्टर से बना है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर से मिलकर इसका क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। तो सीपीयू ट्रांजिस्टर किससे बने होते हैं, सिलिकॉन से मिलकर बने होते हैं। जो आईसी चिप होती है सिलिकॉन से मिलकर बनी होती है। तो माइक्रो प्रोसेसर भी किससे मिलकर बने हैं, ट्रांजिस्टर से मिलकर बने हैं। और ट्रांजिस्टर से मिलकर बने हैं तो क्या होंगे, ठीक है, तो ये भी क्या होंगे, सिलिकॉन के बने होंगे, ठीक है। क्या बने होंगे, ये भी सिलिकॉन से बने होंगे। तो इसे हम किसके नाम से जानते हैं, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, हार्ट ऑफ कंप्यूटर के नाम से भी जानते हैं। चलिए दिल और दिमाग के बारे में तो हमने जान लिया। तो अगर बात करें यहाँ पे हम किसके बारे में, अगर हम बात करें कि आत्मा किसे कहते हैं, ठीक है, तो कंप्यूटर की आत्मा हम किसे कहते हैं, तो बताइएगा सोल ऑफ कंप्यूटर क्या होती है। तो हमने पढ़ा क्या, कंप्यूटर का दिल पढ़ लिया, दिमाग पढ़ लिया, दिमाग क्या है, दिल पढ़ लिया, ठीक है, दिल क्या हो गया बताइएगा, सीपीयू हो गया, दिमाग क्या हो गया, सीपीयू हो गया। तो आत्मा किसे कहते हैं, हम ऑपरेटिंग सिस्टम को कहते हैं। क्या कहते हैं, ओएस जो होते हैं हमारे क्या होती है, कंप्यूटर की आत्मा के नाम से जानी जाती है। तो ओएस को कंप्यूटर की क्या कहते हैं हम, आत्मा कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर इटली के भैगिक, जो इटली के भौतिक वैज्ञानिक थे फेडरिको फैगिंग महोदय ने, इन्होंने क्या किया था, पहला कमर्शियल कंप्यूटर सीपीयू आविष्कार किया था। तो पहला कमर्शियल कंप्यूटर क्या होता है, जिसे हम क्या कर सकते हैं, खरीद और बिक्री कर सकते हैं। तो वो कंप्यूटर किसके श्रेणी में रखे जाते हैं, कमर्शियल कंप्यूटर के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। तो कमर्शियल कंप्यूटर पहला किसने बनाया था, इटली के भौतिक वैज्ञानिक ने। जो पहला कंप्यूटर बना था किस कंपनी ने बनाया था, तो क्वेश्चन बनता है किस कंपनी ने बनाया था, तो किस कंपनी ने बनाया था, तो किस कंपनी ने बनाया था बताइएगा, इंटेल ने बनाया था। किस बनाया था, इंटेल ने। कब बनाया था, 1971 ईस्वी में पहला कमर्शियल कंप्यूटर किसने बनाया था, फेडरिको फैगिंग ने। किसने बनाया था, फेडरिको फैगिंग महोदय ने, ठीक है। फैगिंग महोदय ने क्या बनाया था, पहला कंप्यूटर बनाया, पहला प्रोसेसर बनाया था। जो प्रोसेसर पहला बना था क्या था, इंटेल 4004। इसमें कुल कितनी बिट थी, 4 बिट का था, 4 बिट का था। और कितनी पिन थी, कुल 16 पिन थी। कितनी पिन थी, 16 पिन वाला ये क्या था, माइक्रो प्रोसेसर था। फिर हमने क्या किया था, सीपीयू को विभाजित किया किसके आधार पे, कोर के आधार पे। तो सीपीयू को कोर के आधार पे अगर विभाजित करते हैं तो क्या होगा, single core, dual core, octa core, quad core, quad core, hexa, octa और क्या डेका कोर। तो हमने बताया था डेका, डेका को ये कोर क्या होते हैं। तो कंप्यूटर जो सीपीयू आपका होता है, तो सीपीयू में जितनी भी चीज़ें होती हैं, ठीक है, अगर किसी कार्य को एक लोग मिलकर करेंगे तो एक दिन में कर रहे हैं, अगर उसी काम को दो लोग मिलकर करेंगे तो आधे दिन में काम हो जाएगा, उसी कार्य को दस लोग मिलकर करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटे दस, यानी कि दो घंटे में वही काम हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या है, जितने ज़्यादा कोर मिलके काम करेंगे तो क्या करेंगे, वर्क को आपस में बांट लेंगे और क्या करेंगे, उसे प्रोसेस कर देंगे, जिससे क्या होगा, आसानी से जल्दी वो काम क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्या है, इटली के भौतिक वैज्ञानिक, फिर वही बातें आ गई, ठीक है, क्या कुछ अलग है, ठीक है। चलिए फिर सीपीयू की जो साइकिल होती है, साइकिल क्या होती है, सबसे पहले क्या करता है, वो फेच करता है, फेच करने के बाद में डिकोड करता है, डिकोड करने के बाद में क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है। तो ये चीज़ें होती क्या है, तो देखिएगा सीपीयू की जो क्लॉक साइकिल होती है, इसमें क्या होता है, सबसे पहले फेच होता है, ठीक है। फेच में क्या होता है, हम डेटा को इनपुट करते हैं, क्या करते हैं, डेटा जो इनपुट होता है उसे ये क्या करता है, पढ़ता है, ठीक है, पढ़ता है। पढ़ने के बाद में ये क्या करता है, आ, उसके पास भेज देता है डिकोडिंग के लिए। क्या भेजता है, डिकोडिंग के लिए। अब इस डेटा को जो हमने डेटा इनपुट किया था ये इसे डिकोड करेगा, डिकोड करके किस में कन्वर्ट करेगा, जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, यानी कि मशीनी भाषा में कन्वर्ट करेगा। किस भाषा में? मशीनी भाषा में क्या करेगा, इसे कन्वर्ट कर देगा। और मशीनी भाषा में कन्वर्ट करने के बाद में क्या होगा, इसका एग्जीक्यूशन होगा। क्या होगा, अब कंप्यूटर समझ जाएगा कि काम करने के लिए क्या निर्देश दिए हैं, तो इसे क्या बोलेंगे, एग्जीक्यूट करना, ठीक है, एग्जीक्यूशन होगा, ठीक है, एग्जीक्यूशन होगा। तो यहाँ पे एग्जीक्यूशन का मतलब क्या होता है, लागू करना। फिर क्या करते हैं हम, डेटा को स्टोर करते हैं, ठीक है। तो ये होता है सीपीयू का साइकिल होता है, डेटा को फेच करना, डिकोड करना, एग्जीक्यूट करना और क्या है, डेटा को स्टोर करना। तो ये होता है क्या, सीपीयू का जो साइकिल है, ये आपका सीपीयू का साइकिल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आगे क्या बढ़ता है। फिर हम लोगों ने पार्ट ऑफ सीपीयू के बारे में पढ़ा। सीपीयू के बारे में क्या है, फुल फॉर्म पूछता है, कंट्रोल यूनिट क्या करता है, इनपुट एंड आउटपुट को कंट्रोल करता है। तो इनपुट आउटपुट को कंट्रोल करने का काम जहाँ पे होगा तो कौन करेगा, हमारा कंट्रोल यूनिट करेगा। डिकोड करने का काम कौन करता है, प्रोग्राम एंड इंस्ट्रक्शन, जो प्रोग्राम होते हैं या फिर जो निर्देश दिए जाते हैं उसको डिकोड करने का काम कौन करता है, हमारा सीपीयू करता है, ठीक है। पार्ट ऑफ सीपीयू, तो पार्ट ऑफ सीपीयू में कौन कौन से पार्ट हैं, एएलयू है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ये काम क्या करता है, डेटा को कंपेयर करता है। एग्जीक्यूशन ऑफ इंस्ट्रक्शन, जो इंस्ट्रक्शन हम देते हैं उनको क्या करता है, लागू करता है। अर्थमेटिकल ऑपरेशन, जितनी भी गणितीय संक्रियाएं होती हैं इनको करता है। और क्या करता है, ये डेटा को स्टोर करता है, किसमें, एक्यूमुलेटर रजिस्टर में डेटा को क्या करता है, स्टोर करता है। इसे हम बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ कंप्यूटर कहते हैं, इसे हम बुनियाद भी कहते हैं कंप्यूटर की। जैसे आपके घर की नींव होती है उसी प्रकार से यहाँ पे जो सीपीयू की नींव है किसे, कौन होती है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है। फिर आपका है मेमोरी यूनिट, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, मेमोरी यूनिट। सबसे तेज मेमोरी होती है, टेम्परेरी मेमोरी होती है, और क्या है, इससे सबसे कम भंडारण क्षमता होती है, ठीक है। तो अब हम लोग इसी के बारे में कर, डिस्कस करना चाहते थे, तो ये बात आ चुकी है। तो देखिएगा कंप्यूटर का कुछ स्ट्रक्चर इस तरीके से होता है, ठीक है। यहाँ पे आपकी क्या होगी, एच डी डी होगी। फिर क्या होगी, यहाँ पे आपकी एस एस डी लगी हो सकती है किसी के कंप्यूटर में, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, आपका इनपुट होगा, ठीक है, इनपुट होगा। इनपुट के बाद में सबसे बाहर से इनपुट, फिर कंप्यूटर के अंदर जाएंगे। फिर यहाँ पे आपकी क्या लगी होगी, रैम लगी होगी, ठीक है, रैम लगी होगी। रैम के बाद में आपकी क्या होती है, कैचे मेमोरी होती है। क्या होती है, कैचे मेमोरी होती है। और कैचे मेमोरी के बाद में आपको क्या देखने को मिलेगी, कैश मेमोरी के साथ साथ में यहाँ पे क्या होगा, आपका सीपीयू होगा। क्या होगा, सीपीयू होगा। और सीपीयू के कितने भाग हैं आपको पता है, तीन भाग हैं। कौन कौन से तीन भाग हैं, सबसे पहला कौन सा है, सीयू कंट्रोल यूनिट। फिर क्या है, एएलयू है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। फिर क्या है, यहाँ पे मेमोरी यूनिट है, तो ये हो गए। फिर यहाँ पे क्या है, आपका आउटपुट है। क्या है, आउटपुट है। अब यहाँ पे देखिएगा, इस मेमोरी यूनिट को हम किसके नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, इस मेमोरी यूनिट को हम रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। अब कह रहा है कि सबसे तेज मेमोरी कौन सी है, तो रजिस्टर है। तो यहाँ पे देखिएगा, अब कैश मेमोरी का भी अगर विभाजन करते हैं तो कैश मेमोरी तीन प्रकार की होती है। कौन सी होती है बताइएगा, सबसे एल थ्री होती है, एल टू कैच होती है, फिर क्या होती है, एल वन कैच होती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा तो स्पीड, अब इसको देखिएगा यहाँ पे अगर हम बात करें स्पीड के आधार पे, स्पीड के आधार पे अगर हम विभाजन करें, स्पीड के आधार पर क्या करते हैं हम, आधार पर विभाजन करते हैं, ठीक है। अगर स्पीड के आधार पे हम विभाजन करेंगे तो क्या होगा देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा तेज होगी, ठीक है, घटते क्रम में तेज से, तेज से कम की ओर, ठीक है, कम की ओर, यानी कि घटते क्रम में देखते हैं तो सबसे तेज क्या हो जाएगी बताइएगा, सबसे तेज होगी आपकी रजिस्टर हो जाएगी। क्या हो जाएगी, सबसे तेज रजिस्टर हो जाएगी। दूसरे नंबर पे क्या आएगी, एल वन कैच आएगी। फिर तीसरे नंबर पे क्या आएगी बताइएगा, एल टू कैचे आएगी। फिर चौथे नंबर पे क्या आएगी बताइएगा, एल थ्री कैच आएगी। फिर क्या आएगी आपकी, रैम आएगी। क्या आएगी, रैम आएगी। फिर आपकी क्या आएगी बताइएगा, एस एस डी आएगी। फिर क्या आएगी आपकी, S D H D D आएगी। क्या आएगी, एच डी डी आएगी। तो ये क्या है, सबसे तेज है, यानी कि तेज के आधार पे तो सबसे तेज कौन सी होगी, रजिस्टर हो जाएगी, फिर एल वन कैचे हो जाएगी, एल टू कैचे हो जाएगी, एल थ्री कैच हो जाएगी, रैम हो जाएगी, फिर एस एस डी हो जाएगी, फिर क्या होगी, एच डी डी हो जाएगी। तो ये तेज के क्रम में है। अब यहाँ पे देखिएगा तो इसका मतलब क्या है, तो देखिएगा जो मेमोरी, इसको याद कर लीजिएगा, जो मेमोरी सीपीयू के जितने पास होगी वो सबसे तेज मेमोरी होगी। तो यहाँ पे सीपीयू है, ये सीपीयू है आपका, तो जो अब सबसे पास में यानी कि सीपीयू में ही मेमोरी है तो क्या होगी, ये सबसे तेज होगी कि नहीं, बोलो ये सबसे तेज हो जाएगी, बोलो हाँ या ना। तो सबसे तेज मेमोरी कौन सी हो जाएगी, रजिस्टर, क्योंकि ये सीपीयू के पास ही है, तो सबसे तेज क्या हो जाएगी आपकी, रजिस्टर हो जाएगी। फिर क्या है, एल वन कैच देखिएगा सीपीयू के पास है कि नहीं, फिर एल टू कैच उसके बाद सीपीयू के पास है, फिर एल थ्री कैच उसके बाद सीपीयू के पास है, फिर उसके बाद में ये कैश मेमोरी का पार्ट है, फिर क्या है रैम है, उसके बाद में रैम सीपीयू के पास में है, फिर क्या है एसएसडी या एसडीडी। तो यहाँ पे ये तो बराबर दूरी रखते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये एसडीडी जो होती है आपकी क्या होती है, मैग्नेटिक होती है। क्या होती है, मैग्नेटिक होती है। और ये क्या होती है आपकी बताइएगा, इलेक्ट्रॉनिक होती है। क्या होती है, इलेक्ट्रॉनिक होती है। और हमारा जो कंप्यूटर है, हमारा कंप्यूटर डेटा किस रूप में समझता है, हमारा कंप्यूटर जो है डेटा किस रूप में समझता है, तो बताइएगा हमारा कंप्यूटर डेटा जो है किस रूप में समझता है, तो डेटा हमारा कंप्यूटर समझता है इलेक्ट्रॉनिक रूप में। किस रूप में, इलेक्ट्रॉनिक रूप में डेटा को समझता है, ठीक है, बोलो हाँ या ना। एसएसडी, अब यहाँ पे मतलब होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, हार्ड डिस्क ड्राइव होता है, ठीक है, हार्ड डिस्क ड्राइव होता है इसका फुल फॉर्म। फिर यहाँ पे क्या होता है, एसएसडी।
इसका मतलब होता है सॉलिड, क्या होता है, सॉलिड स्टेट क्या होता है, सॉलिड स्टेट ड्राइव होता है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है सॉलिड स्टेट ड्राइव। अब जो हार्ड डिस्क होती है ये क्या करती है, डेटा को स्टोर करती है मैग्नेटिक रूप में। किस रूप में, मैग्ने मैग्नेटिक रूप में डेटा को स्टोर करती है। और ये डेटा को स्टोर करती है किस रूप में, इलेक्ट्रॉनिक रूप में। किस रूप में, इलेक्ट्रॉनिक रूप में डेटा को स्टोर करती है। अब ये मैग्नेटिक रूप में, ये इलेक्ट्रॉनिक रूप में डेटा स्टोर करती है, तो तेज़ कौन होगी बताइएगा। हमारा कंप्यूटर जो है, अगर बात करें कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर किस प्रकार की डिवाइस है, ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। किस प्रकार की डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। और ये जो डेटा भी समझती है किस प्रकार का, जो डेटा भी समझती है तो डेटा रीड करती है, कौन सा डेटा जो रीड करती है, ठीक है, डेटा रीड करती है किस फॉर्म में, तो डेटा रीड भी करती है किस फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। अब यहाँ पे क्या है, अब डेटा भी हमारा क्या है, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और डेटा को पढ़ती भी किसके है, किस रूप में है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है। तो क्या बताइएगा, जब डेटा को रीड इलेक्ट्रॉनिक में करती है और डेटा को पढ़ेगी भी इलेक्ट्रॉनिक में, तो इसे क्या होगा, इस हार्ड डिस्क को क्या एसएसडी जो है सॉलिड स्टेट ड्राइव है, तो इसमें डेटा इलेक्ट्रॉनिक रूप में स्टोर हो रहा है और कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक रूप से डेटा भी समझ रहा है, तो इसमें कोई कन्वर्जन की आवश्यकता है, कन्वर्जन की आवश्यकता है, तो कन्वर्जन की आवश्यकता कोई भी नहीं है, तो कोई कन्वर्जन की आवश्यकता यहाँ पे नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे मैग्नेटिक रूप में डेटा स्टोर होता है। अब कंप्यूटर हमारा डेटा समझेगा क्या, इलेक्ट्रॉनिक डेटा को, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डेटा को समझेगा। अब मैग्नेटिक डेटा को किसमें, इस मैग्नेटिक डेटा को इलेक्ट्रॉनिक डेटा में क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा। और जब इसमें हम डेटा को क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, तो क्या होगा, समय लगेगा कि नहीं, तो क्या होगा, समय लगेगा। क्या लगेगा, समय लगेगा। और जब समय लगेगा तो क्या होगा, तो बताइएगा, समय लगेगा तो ये स्लो होगी कि नहीं, तो ये हो जाएगी आपकी स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब यहीं से आगे बढ़ता है, इसी को और आगे ले चलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, अब इसी को हम एक बार और बना लेते हैं एच डी डी, ठीक है, H D D S S D बना लेते हैं। फिर क्या बना लेते हैं, रैम कर लेते हैं। रैम के साथ में क्या कर लेते हैं, कैश मेमोरी कर लेते हैं। कैश मेमोरी के साथ साथ में हम क्या कर लेते हैं यहाँ पे बताइएगा, कैश मेमोरी के साथ साथ में हम क्या कर लेते हैं, कंट्रोल यूनिट। फिर क्या कर लेते हैं, memory unit, sorry control unit, control unit, ठीक है। फिर क्या होगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। फिर क्या होगा यहाँ पे, मेमोरी यूनिट, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, रजिस्टर के नाम से जानते हैं। अब क्या करेंगे हम, कंट्रोल यूनिट, मेमोरी यूनिट और रजिस्टर के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे हमने गति के आधार पे तो देख लिया, गति के आधार पे, तो गति के आधार पर हमने क्या बताया, जो सीपीयू के सबसे पास होगी, सीपीयू के जितने पास होगी, जितने पास होगी पास होगी उतनी ही तेज होती है, ठीक है, उतनी ही क्या होती, उतनी ही तेज होती है। और क्या होगा, साथ ही साथ उसमें क्या होता है, और अगर बात करें जो जितने पास होगी, जो जितने पास होगी सीपीयू के, ठीक है, पास होगी किसके, पास होगी सीपीयू के, ठीक है, जो जितने पास होगी सीपीयू के तो वो क्या होगी सीपीयू के, उसमें क्या होगा, उसकी जो स्टोरेज क्षमता होगी, ठीक है, उसकी उसकी क्या होगी, जो स्टोरेज क्षमता है वो क्या होगी, उसकी स्टोरेज जो क्षमता है क्या होगी, कम होगी, ठीक है, क्षमता कम होगी। अब सबसे कम अगर स्टोरेज क्षमता की बात करें तो अगर बताइएगा तो सबसे कम स्टोरेज क्षमता किसकी होगी, तो बताइएगा सबसे कम स्टोरेज क्षमता किसकी होगी, बताइएगा सबसे कम स्टोरेज क्षमता किसकी होगी, स्टोरेज क्षमता किसकी होगी, तो सबसे कम स्टोरेज क्षमता किसकी होगी बताइएगा, तो सबसे कम स्टोरेज क्षमता किसकी होगी, आ, बढ़ते क्रम में, ठीक है, बढ़ते, रुक जाइए, घटते क्रम में लिखते हैं, ठीक है, घटते क्रम में, ठीक है। तो देखिएगा सबसे ज़्यादा किसकी हो जाएगी, एच डी डी की, क्यों एस एस डी की क्यों नहीं हो सकती, तो देखिएगा ये दोनों सेम है अभी, तो ये पुरानी टेक्नोलॉजी है, तो इसमें क्या था, बहुत सारी रिसर्च की जा चुकी थी, तो ये क्या कि काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी, मतलब आ, इसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा बनाया जा चुका है। एस एस डी का अभी नई टेक्नोलॉजी है, ठीक है, तो अभी इन पर रिसर्च भी चल रही है, ठीक है, तो अभी क्या है ये इसकी तुलना में थोड़ा सा ये क्या है, इनकी स्टोरेज क्षमता कम होती है। फिर क्या है बताइएगा, रैम हो जाएगी, रैम के बाद में किसकी आएगी बताइएगा, एल थ्री कैचे की, फिर किसकी आएगी एल टू कैचे की, फिर किसकी आएगी बताइएगा एल थ्री कैचे, एल टू कैचे, फिर अगली कौन सी आएगी एल वन कैचे, फिर सबसे कम किसकी आएगी बताइएगा, तो सबसे कम हो जाएगी आपकी किसकी, रजिस्टर की, किसकी हो जाएगी, रजिस्टर की, ठीक है। तो ये तो किस में हो जाएंगी, के बी में हो जाएंगी, किस में हो जाएंगी, के बी में हो जाएंगी। ये किस में हो जाएंगी, ये एम बी में होती हैं, ठीक है, किस में होंगी, एम बी में। ये किस में है, एम बी से लेके जी बी तक हो जाती हैं, चौंसठ जी बी तक आपको देखने को मिल सकती हैं, ठीक है, जी बी में चौंसठ, एम बी से भी स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। आज के दस साल पहले हम लोग एम बी में भी यूज करते थे, इनकी तो साइज़ की कोई बात ही ना करो, ठीक है, two T B, three T B, five T B, ठीक है। तो ये क्या है, फाइव टी बी तक के ये उपलब्ध है या इससे ऊपर भी क्या है आपको देखने को मिल जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं ये चीज़ें भी आपको समझ में आई होंगी बहुत ही बेहतरीन तरीके से, ठीक है। तो अब यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन आप कर लेंगे। चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं, आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन आ रहा है, इस क्वेश्चन को जवाब दीजिएगा। तो स्टोरेज क्षमता के आधार पे क्या करेंगे, हम मेमोरी का विभाजन करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है तो बताइएगा मेमोरी के मेमोरी के भंडारण क्षमता के आधार पर सबसे ज़्यादा भंडारण वाली भंडारण वाली डिवाइस कौन सी है? तो बताइएगा सबसे ज़्यादा भंडारण वाली डिवाइस कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा भंडार भंडारण वाली डिवाइस कौन सी होगी क्लास में, कौन सी होगी? तो बताइएगा सबसे ज़्यादा भंडारण वाली डिवाइस कौन सी होगी? तो बताइएगा। तो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए क्या कह रहा है बताइएगा। ऑप्शन ए कह रहा है, यहाँ पे ऑप्शन ए देखते हैं, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, चार विकल्प आपको दे रहे हैं। ऑप्शन ए क्या कह रहा है, ऑप्शन ए यहाँ पे कह रहा है कि आ, सबसे ज़्यादा, तो सबसे पहले मान लेते हैं हम यहाँ पे रैम देख लेते हैं, फिर दूसरे पे देख लेते हैं क्या एल थ्री कैचेस देख लेते हैं, फिर रख लेते हैं एस एस डी रख लेते हैं और यहाँ पे रख लेते हैं रजिस्टर रख लेते हैं, ठीक है। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। अगर इसी क्वेश्चन का हम दूसरे विकल्प बना दें तो दूसरे विकल्प क्या देखने को मिलते हैं आपको, तो यहाँ पे दिखेगा एल थ्री कैच होगा, एल टू कैच होगा, एल वन कैच या फिर क्या होगा रजिस्टर होगा। क्या होगा, रजिस्टर होगा। तो बताइएगा अगर इसका हम तीसरा विकल्प देखें तो तीसरा विकल्प क्या हो सकता है, तो तीसरे विकल्प की अगर हम बात करें ए बी सी और क्या करें डी, तो यहाँ पे बताइएगा कैश कर देगा, कैश कर देगा या फिर कर देगा रैम कर देगा या फिर रजिस्टर कर देगा, रजिस्टर कर देगा या फिर यहाँ पे एस एस डी या फिर एच डी डी दे देगा, ठीक है। तो बताइएगा इसमें भंडारण क्षमता के आधार पे सबसे ज़्यादा किसकी भंडारण होगी। तो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा भंडारण किसका होगा, यहाँ पे एस एस डी का हो जाएगा। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें तो किसका हो जाएगा, एल थ्री कैचेस का हो जाएगा। फिर यहाँ पे सबसे ज़्यादा भंडारण की बात करें तो किसका हो जाएगा, एच डी डी का हो जाएगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा भंडारण क्षमता, ठीक है। फिर अगर हम बात करें इसी का एक और क्वेश्चन देखें तो एक और क्वेश्चन यहीं से देखा जाए, ठीक है, एक और क्वेश्चन देखा जाए तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, तो बताइएगा क्वेश्चन कह रहा है कि क्या भंडारण गति के आधार पे, ठीक है, गति के आधार पे, गति के आधार पे, ठीक है, गति के आधार पर क्या करना है, आधार पर, आधार पर सबसे तेज मेमोरी का चयन करना है, ठीक है, आधार पर सबसे तेज मेमोरी का चयन करना है, ठीक है। तो बताइएगा सबसे तेज मेमोरी का चयन करना है तो सबसे तेज मेमोरी का क्या करना है, का चयन कीजिए। तो बताइएगा सबसे तेज मेमोरी कौन सी होगी। चलिए चार विकल्प देखते हैं अपने। तो विकल्प क्या है, चारों विकल्प में सबसे पहला विकल्प क्या है, ए, बी, सी और क्या है डी। यहाँ से दूसरे विकल्प देख लेते हैं। दूसरा विकल्प क्या है, क्या क्वेश्चन बन सकता है, ए बी सी और क्या डी। और यहाँ पे तीसरा विकल्प देख लेते हैं, एक और देख लेते हैं, ए बी सी और क्या है, चार विकल्प यहाँ पे भी देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दे दिया गया है क्या, रैम दे दिया गया, यहाँ पे दे दिया गया रजिस्टर दे दिया गया, ठीक है, यहाँ पे दे दिया गया एल थ्री कैचे या फिर एल वन कैचे, यहाँ पे दे दिया गया L one cache, L two cache या फिर रजिस्टर दे दिया गया, ठीक है, या फिर यहाँ पे क्या कर दिया गया, अगला दे दिया गया रैम दे दिया गया, ठीक है, यहाँ पे दे दिया गया क्या, एल वन कैचे, ठीक है, रैम हो गया, ठीक है, रोम हो गया, और यहाँ पे क्या दे दिया गया, एस एस डी दे दिया गया। अब बताइएगा इसमें क्या होगा, किसका सबसे ज़्यादा भंडारण क्षमता, सॉरी सबसे ज़्यादा गति किसकी होगी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या होगी, सबसे ज़्यादा गति किसकी होगी बताइएगा, एल वन कैचे की होगी सबसे ज़्यादा गति। अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, इस ऑप्शन की बात करें तो सबसे ज़्यादा गति किसकी हो जाएगी, रजिस्टर की हो जाएगी। फिर दूसरे नंबर पे ये आएगी, तीसरे नंबर पे ये आएगी और चौथे नंबर पे यहाँ पे ये आ जाएगी, ठीक है। अगर इसमें बात करें तो पहले नंबर पे ये आएगी, दूसरे नंबर पे ये आएगी, तीसरे नंबर पे ये आएगी और चौथे नंबर पे ये आएगी। तो सबसे तेज़ क्या हो जाएगी, यहाँ पे भी रजिस्टर हो जाएगा। यहाँ पे बात करें तो सबसे तेज़ ये आ जाएगी पहले नंबर पे, ये दूसरे नंबर पे आ जाएगी और ये क्या है आपकी बताइएगा, एस एस डी और क्या है रोम, ठीक है, तीसरे नंबर पे आ जाएगी और ये क्या है चौथे नंबर पे आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगली क्लास, अपने अगली क्लास की ओर, ठीक है। तो आज हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा, सीपीयू के बारे में पूरा समझा। कल हम लोग अब स्टार्ट करेंगे पार्ट ऑफ सीपीयू के बारे में, जितने भी लगभग चीज़ें हमने कर लिया है, मदरबोर्ड कर लिया है, ठीक है, मदरबोर्ड हो गया है, मदरबोर्ड पे हमने चर्चा की है। मदरबोर्ड के बाद में हमने किस पे चर्चा की है, एस एम पी एस पे चर्चा की है, एस एम पी एस पे चर्चा की है, एस एम पी एस के बाद में जितने भी पोर्ट हैं पोर्ट पे चर्चा की है, सीमॉस बैटरी पे चर्चा की है, सीमॉस बैटरी के बाद में सीपीयू पे चर्चा की है। तो इन सब चीज़ों पे चर्चा कर लिए हैं। बची क्या है आपकी मेमोरी यूनिट, ठीक है, मेमोरी यूनिट बची है, तो वो हम लोग मेमोरी यूनिट वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। अगर आपके सिलेबस में होगा तो हम पढ़ेंगे, नहीं तो नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो मदरबोर्ड कंप्लीट हो गया है, एस एम पी एस हो चुका है, पोर्ट हो चुका है, सीमॉस हो चुका है, और यहीं पे क्या है बायोस है, तो बायोस भी हमने कल चर्चा कर ली थी, बायोस भी हो चुका है, मेमोरी यूनिट हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो सीपीयू भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग पढ़ेंगे अगला टॉपिक जो होगा इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है, इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस। अब इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में जितने भी आपकी, या फिर आपका यहाँ पे क्या होगा पेरीफेरल डिवाइसेस, क्या होगा पेरीफेरल डिवाइसेस। तो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस या पेरीफेरल डिवाइसेस के नाम से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस या फिर पेरीफेरल डिवाइसेस देखने को मिलेगा। हाँ हाँ सर, ठीक है, तो input output devices and peripheral devices के नाम से भी इसे हम जानते हैं। तो कल से हम लोग पढ़ेंगे क्या, कल हम लोग इनपुट आउटपुट स्टार्ट कर देंगे और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बाद में हम लोग इनपुट आउटपुट को एक एक कम करके कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे सभी डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे, फिर जितनी भी आपकी इनपुट डिवाइसेस है सबको, फिर आउटपुट डिवाइसेस को सभी को फिनिश करेंगे। फिर आपका हम अगला स्टार्ट करेंगे, सॉफ्टवेयर स्टार्ट करेंगे। ठीक है, फिर सॉफ्टवेयर कंप्लीट करने के बाद में अगले टॉपिक पे चर्चा करेंगे। इस तरीके से आपका सिलेबस बढ़ते क्रम में बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रहा है। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।